हलो मैं हूँ रश्मी और आप देख रहें मेरा ट्रैबल व्लोग अभी मैं उत्राखंड के निताल में हूँ यहाँ पे लास्ट चोबीस घंटे से जबरदस्त बारी सो रही है आज मेरा वापस दिल्ली जाने का प्रोग्राम था लेकिन हैवी रेंड की वज़े से मैं अपने होटल में ही ही फसी हुई हूँ मैं अपने होटल के रूम से ही यहां का ताझा हाल बता रहे हूँ यहाँ पे मुसलाधार बारिस के साथ साथ ओले भी पड़े हैं यहां पे ठंड भी बढ़ गई है इतना मैं सोची नहीं थी मौसम भीवाग ने आज के दिन के लिए रेड अलट जारी किया है तो देखिए यहां तेज बारिस कैसे हो रही है यह मैं आपको अपने होटल के बालकनी से दिखा रही हूँ आज आठाराग टूर है बड़ मौसम देखके ऐसा लग रहा है कि यह दिसमर का मन्त हो नेनिताल विजिट करने के लिए बेस टाइम होता है अग टूर यहां पे अग टूर में जादा ठंड नहीं होती है और जर्मी भी नहीं होती है बारिस तो बिल्कुल नहीं होती है बहुत कम होती है तो टूरिस्ट तो इतने भरे हुए थे बहुत टूरिस्ट भरे हुए थे अमें नहीं लगा था इतना टूरिस्ट होगा नेनिताल में हर जगह घूमने जा रही थी तो सब जगह टूरिस्ट की भीड थी बहुत भीड बट नॉन स्टॉप 24 घंटे से इतना बारिस हो रही है कि सारे टूरिस्ट अपने होटल के रूम में फसे वे और उमें से मैं भी हूँ और सानवी थोड़ी अपसेट है मेरी बेटी वो आज के दिन घूम नहीं सकी बट हम लोग बोटिंग कर लिये थे तो ठीक है थोड़ा हम लोग होटल में भी इंजोई कर रहे है उमीद है कल बारिस कम हो जाएगी तो फिर हम लोग वापस जाएंगे आज तो जानी पाए हम लोग आज इसका टीकट कैंसिल करना पड़ा क्योंकि आप सुनने में आया कि रूट सब रूट बंध है कार्ट को डाम जाने के लिए नैनी ताल टू कार्ट को डाम अब मैं आपको होटल बालकनी का थोड़ा सा क्लोज़ब व्यू दिखा रहे हूँ या मैं कलरफूल अम्रेला के साथ खड़ी हूँ वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद और अगर आपको और भी वीडियो देखना है तो मेरे चानल को सब्सक्राइब करें और अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें और हाँ जो अभी उद्राखन आने वाले हैं लोग जो भी चारहें की उद्राखन जाके घुमे तो अपना प्रोग्राम पॉस्पॉंट करतें और एक दो दिन के बाद ही उत्रा खंडा है क्योंकि अभी माउंटेन एरियाज में सारे सारे हील स्टेश्में में बहुत बारी सो रही है थेंक यू उन सेगेंड फिर मिलते हैं नई वीडियो के साथ